तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूँ samsung के मोबाइल में या samsung का कोई सा भी मोबाइल हो उसके अंदर एक सेटिंग होती है जिसका नाम रहता है Screen Mode. ये मिलती है सेटिंग में जाके, डिस्प्ले के ऑप्शन में जाके आपको सेटिंग मिलती है Screen Mode. उसके अंदर आपको दो मोड मिलते हैं, एक Vivid mode और एक Natural Mode. तो इन दोनों का अंतर क्या होता है, दोनों में क्या फ़र्क होता है और उन दोनों को कैसे इनेबल करेंगे और कैसे डिसेबल करेंगे, ये बताने वाला हूँ दोस्तों तो इस वीडियो में। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे दोस्तों। तो चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो, तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया Vivid mode और दो मोड के बारे में बताया Screen Mode के। उन मोडों में दोस्तों अंतर क्या होता है, जो Vivid वाला जो मोड होता है उसमें सबसे बड़ा फर्क ये होता है उसकी ब्राइट बहुत बेस्ट होती है और जो उसका सेचुरेशन होता है बहुत बेस्ट होता है। जो उसकी फ़ोटोज़ या कुछ आप देखते हैं वीडियोज़ तो उसकी क्वालिटी बहुत बेस्ट आती है। और जो Natural Mode होता है उसमें कुछ बेस्ट नहीं होता, मतलब उसमें सिर्फ नेचुरल दिखाता है, कोई ब्राइटनेस नहीं होगी, जो नेचुरल चीज़ होगी वो आता है। नेचुरल जो होता है उसको आप कस्टमाइज़ नहीं कर सकते और जो Vivid mode होता है उसको आप कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं अपने हिसाब से, आरजीबी के हिसाब से, मतलब उसके जो कलर्स को आप अपने हिसाब से एडजस्ट भी कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों चलते हैं आगे, मैं आपको लाइव उसको डेमो करके बता देता हूँ कैसे आप चेंज करेंगे और क्या फ़र्क होता है। तो उसके लिए आपको करना क्या है दोस्तों, अपने मोबाइल की जाना है आपको सबसे पहले सेटिंग में। आप यहाँ देख लीजिए, सबसे पहले जाना है आपको अपने मोबाइल की सेटिंग में। मोबाइल की सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ जाना है डिस्प्ले वाले ऑप्शन में। आपको यहाँ मिलेगा थर्ड नंबर पे, ऊपर से ऊपर से फोर्थ नंबर पे डिस्प्ले पे। डिस्प्ले पे जाएंगे, यहाँ आपको मिल रहा है Screen Mode का ऑप्शन, आप देख सकते हैं दोस्तों। इस पे जाएंगे तो बाय डिफ़ॉल्ट ये होता है Vivid पे क्लिक, और ऊपर आपको डेमो भी दिख रहे होंगे कि ऐसा डेमो दिखेगा। तो मैं यहाँ पर स्क्रीन को भी रिकॉर्ड कर लेता हूँ ताकि आपको दोनों पे, अगर यहाँ क्वालिटी नहीं आएगी तो मैं आपको यहाँ साइड में लगा के स्क्रीन रिकॉर्ड भी दिखा दूंगा, तो आपको पता लग जाएगा एग्जैक्ट फ़र्क क्या होता है। तो आप ये देखेंगे, ये आपको तीन डेमो दिए हुए हैं। आपको मोड एक फ्लावर्स बना हुआ है कलर्स का, वहाँ पर Vivid mode पे ऐसा दिखेगा। ये कुछ फूड्स के फ़ोटोज़ हैं एंड then यहाँ पर एक ब्राइटनेस दिया हुआ है। तो अब मैं इसको कर लेता हूँ उसके मोड को थोड़ा सा चेंज। आपको देखेंगे यहाँ फ़र्क लगता है नहीं लगता, ये Natural Mode पे कर लिया है। अब आप यहाँ देखेंगे उसकी जो क्वालिटी थी ब्राइटनेस की वो थोड़ी सी कम हो गई है। फोटोज़ या आप देख सकते हैं बिल्कुल कम हो गई। आप यहाँ Vivid करेंगे तो यहाँ थोड़ी हाईलाइट से हो रहे हैं कलर और वहाँ पर हाईलाइट होना बंद हो गया। अभी देखिए इस मोड पे आप देखिए अंतर देखिए, दोनों में अलग ही दिख रहा होगा। ये Vivid था और ये नेचुरल, दोनों के कलर आप देखेंगे दबने लगे। और ये नीचे Vivid पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको दिख रहा है एडवांस कस्टमाइज का ऑप्शन। आप देखेंगे नीचे की तरफ वाइट बैलेंस भी कर सकते हैं अपनी तरफ से, आप यहाँ से बढ़ा भी सकते हैं इसको, यहाँ बढ़ाएंगे तो ऐसा हो जाएगा, कूल पे करेंगे तो कूल हो जाएगा। बाय डिफॉल्ट ये बीच में रहता है। उसके बाद आपको यहाँ मिलेगा एडवांस सेटिंग पे, यहाँ पर आप आरजीबी को भी अपने हिसाब से कंट्रोल कर सकते हैं, या अभी सब ऑटोमेटिक कंट्रोल है बाय डिफॉल्ट, आप चाहें तो उसको ऊपर नीचे करके एडजस्ट भी कर सकते हैं। और वहीं अगर आप Natural Mode पे कर लेंगे तो Natural Mode पे कोई कन्वर्ट आपको ऑप्शन नहीं मिलेगा, सिंपल ही दिखेगा। तो दोस्तों तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई तो please like share and comment जरूर करें। और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है, Subscribe करना ना भूलें। और मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।